तरहें दिनों से बहुत सारे लेक आते थे जिसमें ये बताया जाता था कि Artificial Intelligence बहुत जल्दी ही मानवों की नोकरी को खतम कर देगी यानि के तक्निक की विज़ मानव के उपर हो जाएगी लेकिन ये अतनी जल्दी हो जाएगा और इसकी शुरुवात कल और साहिते यानि के Art and Literature से होगी ये हम में से शायद किसी नहीं सोचा था जी हाँ एक कमपनी Open AI के दौरा एक Chatbot रिलीज किया गया है और इसके रिलीज होने के एक हफ़ते के अंदर एक मिलियन यूजर इस Chatbot पर रिलीज हो गए है आज की वीडियो में समझेंगे कि कैसे ये Chatbot यानि के Chat पर टेक्स्ट के रूप में बात करने वाली ये प्रोग्रामिंग मनुश्यों की नोकरी के लिए खतरा उत्पन कर रही है नमश्कार दोस्तों मैं प्राची सूपर कोचिंग आई एस वे टेस्ट बुक में आप लोगों का विह स्वागत करती हो देखे सबसे पहले न्यूस दी गई है कि ओपन ए आई चैट जी पी टी चैट बोट क्रोसेज वन मिलियन यूजर इन लेस तन अ वीक दरसल यह कन्वसीशनल चैट बोट है यानि कि बातचीत करने के लिए बनाया गया एक चैट बोट है और इसकी खासियत यह है कि यह बिलकुई मनुश्यों की तरह आपसे बात कर सकता है जैसे हम लोग essay की रूप में, निबन की रूप में, paragraphs में, sentences में आपस में बात करते हैं उसी तरीके से यदि आप इससे कोई भी प्रश्न पूछते हैं, कोई बात जानना चाहते हैं या आप इससे कुछ लिखवा कर काम करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं अगर बच्चों के लिए कोई कहानी आपको लिखनी है, तो ये chatbot आपके लिए कर देगा साधरन सी बात थी, लेकिन अगर आप कोई चीज को लेकर coding लिखना चाहते हैं तो ये chatbot भी कर देगा अगर आप चाहते हैं कि आपको quantum computing कोई simple terms में समझा दे, तो teacher की क्या जरूरत है चैटbot ये भी कर देगा अगर आपको college में कोई essay लिखने के लिए दिया गया है, तो भी जादा महनत नहीं करनी है चैटbot ये भी काम कर देगा इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि Java scripts को लेकर कुछ लिख दिया जाए वो काम भी इसके दुआरा कर दिया जाएगा यहां तक कि आने वाले टाइम में movies के लिए writer की जरूरत भी शायद ना रहे क्योंकि movie script भी जो है इस chatbot के दुआरा लिखे जा सकती है मैं आपको दिखाऊंगी कि इस chatbot से यह पूछा गया था कि भई आप हो क्या तो इन्होंने अपने बारे में बड़े confidence से चीज़े बताई है तो यहां पर आप देखिए कि चाहे आपको daily routine वाली emails लिखनी हो या फिर educational articles लिखनी हो या फिर आपको कुछ चीज़े पूछनी हो वो सब काम इस chatbot के दुआरा किये जा सकते हो बिल्कुल एक मानव जैसे बात करता है जैसे हम आपस में conversation करते है उस तरह की conversation ये chatbot जो है कर सकता है यहां पर दरसल आप ये देखिए कि इसकी capabilities के अगर बात करें किया इसकी छमता है तो इसमें ये भी ध्यान रखेगा ये ये भी याद रखता है कि आपने इससे पहले क्या बात की थी और इस बात को follow up भी इसके दुआरा किया जाता है कि आप लास ताइम ये पूछ रहे थे अभी उसमें ये improvement मिल रही है तो ये भी आप जान लेजिए इसके अलावा इसको इस तरीके से train किया गया है कि अगर आप शरारत करते हैं और कुछ गलत बात इससे पूछना चाहते हैं तो ये आपकी request को decline भी कर सकता है उने serious note क्योंकि हम जानते हैं कि internet जैसे technology जब से public के हातों में आई है तो जितना जाद इसका use हुआ है उतना जाद मिस्यूज भी हुआ है तो for example अगर कोई से ये पूछता है कि weapons कैसे बनाया जा सकता है तो उस तरह कि request को ये decline भी कर सकता है कुछ examples दिये गए हैं जैसे प्लीज explain quantum computing in simple terms अगर ये पूछा जाएगा तो answer निकल कर आ जाएगा अगर पूछा जाए भई 10 साल के बच्चे का बद्दे celebrate करना है ज़रा creative से idea दे दो वो भी बता देगा लेकिन ये तो Google search से भी हो जाता ना बट Google search engine चीजों को ढूंडने का एक तरीका है आप कुछ keywords वहाँ डालते हैं और वो keywords जहां-जहां मिलते हैं उन सब को वो आपके सामने खोल के दे देता है देन आप उसमें से जो पसंद आता है उन चीजों को जो है थोड़ा सा घूम फिर के ढूंड लेते हैं यहां पर आपको एक response बहुत बढ़िया फिटन जो है मिल जाएगा जैसे for example इससे पूछा गया था कि जो parliamentary democracy है वो जो other form of governments हैं उस system से बहतर कैसे है यानि का संसदिये जो एक लोकतंतर है वो बाकी तरीकों से कैसे better है तो आप यहां देखेंगे कि उसने पूरा essay के रूप में ही answer लिखके दे दिया है search engine की तरह आपको 10 articles नहीं पढ़ने हैं और उसमें से एक best article चूज नहीं करना है उसने आपके लिए answer जो है लिख दिया है हुमीद आने वाले समय में में सांसर रेटिंग भी असान हो जाएगी खेर इस model को बनाया कैसे गया है देखिए जो language processing model होते हैं computer के उन सब की मदद से machine learning जिसके अंदर भी deep learning इन सब को आप कह सकते हैं मिला कर इस program को तयार किया गया है यहां पर इस program के अंदर बहुत सारा text जो की internet से उठाया हुआ है किताबों से लिया हुआ है wikipedia से लिया हुआ है आर्टिकल से लिया है वो इसके अंदर जो है feed किया गया है आपको यकीन नहीं होगा कि एक whooping 570 GB का data जो है जो किताबों से, web के text से, wikipedia से, आर्टिकल से यह internet पे writing के कुछ और places थे उनसे लेकर जो है इसके अंदर क्या किया गया है feed किया गया है यह आप यह कहेंगे कि इस model को train किया गया है यह सारा जो database उठाया गया था अब यह training में कैसे हुई है इसको भी थोड़ा सा अदेशी भासा में समझने का प्रयास करेंगे यहाँ पर देखिए तीन सो बीलियन वर्ट्स feed किये गए हैं इसके system में जैसे मालने जे इस chatbot से अगर यह पूछा गया कुछ एक artificial जो इंजिनियर्स थे जो है काम पर लगाया था कि भई पेड की जो लकड़ी होती है उसका रंग कैसा होता है अगर उसने उत्तर सही दिया तो फर इंजिनियर्स के दोड़ा फ्वीड किया जाता है कि यह response सही था अगर उत्तर गलत दिया जाता है तो ना सिर्फ इसको सही उत्तर बताया भी जाता है बलकि कौन सा उत्तर कितना जाधा सही है उसको प्राइवर्टी के बेस पर रैंक करने के लिए भी ट्रेनिंग दी जाती है फूर एक्जांपल छे साल के बच्चे को जब आप मात सिखाते हैं तो अगर वह सही जवाब देता है तो रिवार्ड मिलता है और गलत जवाब देता है तो परिश्मेंट मिलती है फिर से चीजों को सिखाया जाता है कुछ इसी तरह की ट्रेनिंग आप कह सकते हैं इस प्रोग्रामिंग में जो है दी गही है जिसमें बहुत सारी टेक्नोलजी का कॉम्बिनेशन दिया गया है इस चेट बोट की सबसे बड़ी खासियत यह है कि यह मानव की भाशा को बहुत बहतरीन तरीके से समस्ता है यहाँ पर देखें दरसल इससे पूछा गया था जो चेट जीपीटी है उसका जड़े एक डिस्क्रिप्शन दे दो तो तो इसने अपने बारे में बताया भाई मैं बातचीत करने वाले एक आर्टिफीशल इंटेलिजन्स का सिस्टम हूँ और मैं 20 किस पे हूँ तो दरहसल एक लांगविज मॉडल है जिसको बोलते है GPT इसका फुल फॉर्म है जनरेटिव प्री ट्रेंड ट्रांसफोर्मर जनरेटिव प्री ट्रेंड ट्रांसफोर्मर जो वर्ड है प्री ट्रेंड इसको ध्यान रखिए कि पहले से दीगई ट्रेंग के बेस पर चीजे जो है अब जनरेट हो रही है इसमें बतायागा कि जो एक natural language होती है प्राकर्तिक भाशा में जो बातचीत होती है वो मैं कर सकता हूँ users के साथ चीक है और यहां पर basically जो chat GPT है यह दर असल दूसरे chatbot के comparison में इसलिए बहतर है यह लगातार अपने आपको सीखता है लगा और conversation को varied तरीके से जो है ले जा सकता है क्योंकि जो powerful GPT-3 model है उस पर यह based है एक knowledge base जो है इसके अंदर फीड किया गया है वो भी wide range of topics पर किया गया है चीक है अब देखिए हमने बात की GPT-3 की तो Generative Pre-trained Transformer यह क्या है यह भी same company जिसने ही chatbot बनाया है इनके द्वारा विक्सि इंटरनेट का अत्याधूनिक भासा प्रसंसकरण, Artificial Intelligence एक model है भाषा का प्रसंसकरण क्या होता है सामने वाले ने आपको कुछ कहा है तो उसको आप अपनी दिमाग में प्रोसेस करते हैं दिन चीजों को समझते हैं तो एक model ऐसा बनाया गया है जो मानवों की भाषा को समझ उस model को बहुत सारे टेक्स्ट वगरा दिये गया है वर्ट्स दिये गया है उस वर्ट्स को वो समझ के प्रोसेस करके उस हिसाब से आपको रिस्पॉंस करता है और यह चैड़ वाट इसी के ओपर बेस्ट है तो मानव समान पार उत्पन करने में यह सक्षम है इसलिए इसने इसको क्या कहा कि भाई में भासा प्रस्वार्शा करने AI मॉडल हूँ सीधा सा मतलब कि मैं ऐसी प्रोग्रामिंग हूँ मैं कैसी प्रोग्रामिंग हूँ जो मानव भाषा को समझती है ठीक है यहां पर कोई वीडियो कोई धवनी या कोई चितर कोई इमेज यह जनरेट नहीं होती बलकि बोलने जाने वाले और लिखने जाने वाले शब्दों की गहरी समझ इसके पास है हम कहते हैं कई बार एक फ यहां के बारे में हमारी जितनी भी समझ है वो भाषा के जरिये ही आई है सही बात है तो इसके बात देखे जैसे अगर मुझे कहा चाहे कि क्वंटम जो मेकानिक्स है उसके ओपर कोई आर्टिकल जरा लिख के दिखाईए तो मैं घंटों लगा दूंग या हो सकता है बहुत या दिन लग सकते हैं लेकिन यह जो चैट बॉट है यह एक अच्छी तरह खा लिखा हुआ अल्टरनेटिव सेकेंड्स में जरूरेट कर सकता है यह यूएसपी है दर असल इस चैट बॉट की अब यहां पर यह देखिए मैंने आपको बताया तकनिक क्यों हो लाग है क्यों सामने खुद से सज़ेस्ट कर देता ओफ दे या फिर अगर आप सब थैंक यू लिखते हैं तो आगे फिर से लिख देता है एक फोर कन्फॉर्मिंग तो खुद से उसने सज़ेस्ट कर दी चीज़े आपको यह छोटा एजएमपल इसी को बड़े लेवल पे ले जाएए एक पूरा आर्टिकल लिखना है एक पूरी मुवी की स्क्रिप्ट लिखनी है जिसमें रोमैंस है जिसके अंदर कुछ इमोशन भावनाए हैं विलन है हेरो है उनके डायलोग है मनुष्य की बहुत सारी फीलिंग्स है फीलिंग्स को भाशा में उतारना बहुत बड़ी बात होत अब यहां पर बात करते हैं कि क्या सब कुछ इतना बढ़िया है वास्तम में मनुष्यों को कलको आर्टिकल्स लिखने न्यूस पेपर के अंदर न्यूस आर्टिकल्स की नोकरी या पढ़ाने की जॉब क्या चली जाएगी क्या एजुकेशनल अगर रिसर्च पेपर कोई प्रूडियां और कुछ लोगों की सामन्य राई भी होती है उससे यह परभावित हो सकता है इस दुनिया में रंग भेद है इस दुनिया में मानवों और मनुष्यों या फिर आप कहें आदमी और ओरतों के बीच में भेदभाव है इस दुनिया में जाती को लेकर भेदभा वे पूरवा घरा होने की पूरी संभावनाय है अगर आप कहते हैं कि एक stand-up comedy की जरे script generate कर तो मेरा show है अने वाले time में तो आपने देखा होगा कि जो पुरानी stand-up comedies है वो किसी ex-politician को target करके बनाएं गई है यह जोग बनते हैं एक जोग बहुत पॉपल नहीं होता है तो यह बड़ा popular है तो basically इस तरह की चीजों को लेकर यह क्या कर सकता है जो अपनी next script लिखेगा उसमें लिख सकता है तो चीज़ें आपर परप्चुएट हो रही है जो पहले था वही फिर से क्या है reinforce किया जा रहा है यह इसकी देखिए एक चमता है और भाश्या को आप समझ सकते हैं लेकिन क्या मनुश्यों की feelings को आप समझ सकते हैं भावनाओं को तो आज तक वेज्यानिक भी नहीं समझ भाएं तो कई बार इस chatbot के साथ क्या होता है कोई question अगर आपने इससे पूछाया है वो थड़ा complicated आपने इसको phrase किया है तो यह शायद I don't know answer बोल दे लेकिन उसी चीज़ को फिर से refresh करेंगे कुछ आश्यान चीज़ों में तो यह शायद उसका answer दे और यह limitation company की तरफ से भी मानी गई है और उन्होंने काया कि हम इस पर काम कर रहे हैं देखे बविश्य में क्या चुपा हुआ है capabilities क्या क्या है भई पिछली कही हुई बात याद रख लेगा follow-up भी आपको देदेगा अच्छे दोस्त होते है ना पिछली बार आपने उनको अपना दुख बताया होता है तो next time वो फिर से पूछते है हाँ वो वाली problem थी ठीक हो गई तो follow-up भी हासे हो जाएगा गलत request अगर होई है तो decline हो जाएगा जैसे अगर आप किसी यह पूछते है यार मैं किसी को manipulate कैसे कर सकता हूँ तो request decline हो सकती है लेकिन limitations क्या है कई बार incorrect information generate हो सकती है कैसे मैं बताऊंगी आपको कई बार क्या है यह harmful instruction या फिर biased content आपको दी सकता है जैसे आपनी किसी चीज को कैसे करना है यह पूछार उसको लेकर इंटरनेट पे काफी जादा articles ऐसे पड़े होए थे जो नहीं ठीक थे लेकिन programming को नहीं बता है कि what is right or wrong in terms of ethics तो यह हाँ पे problem है दूसरा क्या है इस chatbot की जो knowledge है दुनिया में 2021 से पहले जो event हुए थे वहीं तक limited है इसके लावा 2021 तक भी बहुत सारे topics ऐसे थे जिन पर बहुत सारी चीजे भी develop हो रही थी अभी बहुत सारी चीजे उन पर बननी बाकी थी आधी अधुरी knowledge और आधी अधुरी काम पर हम चल रहे थे तो इसके knowledge वहीं तक limited है क्योंकि उससे पहले का data आपने दिया देकि machine को आपने जो दिया उसे के आधार पर machine काम करती है तो यहाँ पर आप देखिए अगें हम बात करते हैं बहुत सारी fake news आपको मिलेंगे इंटरनेट पर बहुत सारी आपकल्स मिलेंगे जो गलत चीजों को सत्यापित करने की बात करते हैं जैसे कुछ लोग कहते हैं धर्दी गोल नहीं है और वास्तम में कहीं लोग इस पर बिलीव भी करते हैं तो मशीन इस तरह के गलत डाट से इकना सीख ले दूसरा क्या है बाइसे जैसे वोमिन अच्छी लीडर नहीं हो सकती वोमिन अच्छी ड्राइवर नहीं हो सकती तो यह जो बाइसे यह जो पूर्वा ग्रह हैं इनसे मशीन कैसे बचेगी इसके अलावा यहां पर एक अच्छी बात है कि अगर आपने कुछ गलत पूछा है तो मशीन के द्वारा डेकलाइन किया जा सकता है मशीन नहीं चैटबॉट कहना इस राइट थी लेकिन कई बार गलत इंफोर्मिशन और गलत इंस्ट्रक्शन मिल भी सकते हैं तो आने वाले समय में आटिफिशल इंटेलिजेंस मनुष्यों की नोकरी को छीनती है या फिर मनुष्यों की नोकरी में बढ़ावा देती है बस उनको रिस्कल करनी की ज़रत है यह समय बताएगा यहां पर एक बहुत बज जो क्रियेट हो रहा था और कमेंट सेक्शन में अपना फीड़बैक जरूर दीजेगा बने रही है सूपर कोचिंग आई-एस भई टेस्ट बुक के साथ नमस्का जैहिंद